सब्सक्राइब कीजिए SP Education चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए सबसे पहले हमारे वीडियो को देखने के लिए हेलो एवरिवान वेलकम टूए SP Education और आज हमारी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बहुत बहुत थांक्यू बोलना चाहूंगी कि आपने हमारी वीडियो को देखा और अपना valuable feedback हमें comments में calls करके message करके बताया कि आपको हमारी वीडियो कितनी पसंद आ रही है इस encouragement के रिए thank you and हमारी पूरी की पूरी कोशिश रहेगी कि हम आपको best से best content deliver करें तक ही आप अपना कोई भी government exam जो आप aim कर रहे हैं उसको जल्दी से जल्दी crack करके हमें good news बताए कि आपने वो exam crack कर लिया है और आज की हमारी इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं फिर से आपको thank you बोला चाहूंगी कि आप अपने busy routine से time लिकाल के हमको देखा और हमें feedback दिया जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा valuable है तो आज हम अपना पिछले lecture जहां पे हमने छोड़ा था वहां से हम topics continue करने वाले हैं और जैसा कि हमारी last video में हमने article 14 को discuss किया था detail में पहले तो यह recap कर लूँ है कि last video में हमने क्या किया था last video में हमने article 14 के बारे में बात की थी हम fundamental rights discuss कर रहे हैं अभी और fundamental rights में हम rights to equality को discuss कर रहे हैं rights to equality आपका कौन सा right है right to equality बहुत ही important fundamental right है equality का मतलब होता है बराबरी कोई भेदभाव नहीं होना लेकिन article 14 जो है वो right to equality को define करता है कि कि किस तरीके से right to equality हमारी constitution के अंदर दी गई है article 14 अगर हम बोलें और समझे तो एक बहुत ही general सा principle नहीं एक general सा fundamental right है general मतलब वो article 14 right to equality की बात करता है article 14 जो है वो right to equality की बात करता है बहुत ही general और non-specific conditions में अब non-specific condition का मतलब है किसी specific condition में right to equality या equality का जो right है fundamental right उसके बार में article 14 बात नहीं गरता article 14 से लेकि article 18 तक हमारी rights to equality की जो provisions है जो article 14 मतलब अनुछेद 14 से लेकि अनुछेद 18 तक right to equality की जो provisions है उसके अंदर right to equality जो है वो काफी तरीके से पूरे तरीके से encompass हो रखा है लेकिन article 14 जो पहला अनुछेद है article right to equality के bracket में उसमें सिरफ right to equality को बताया गया है कि equality क्या है और कैसे apply होती है अब वो specific situations में specific situation मतलब कब और कैसे apply होगी वो हम आगया की articles में वो हम आगया की अनुछेदों में समझेंगे तो 15, 16, 17 और 18 जो हैं वो थोड़े specific tone में चले जाते हैं right to equality की application में right to equality apply कैसे होगा situations पर, लोगों पर, population पर यह हमें समझना है article 15, 16, 17 और 18 मालनी जैसे कि अभी weekend चल रहा है और कुछ दिन बाद फिर weekend आ जाएगा और हफता बीते में बिलकुल देर नहीं लगती है तो मैं आपसे पूछना चाहूँगे कि जैसे weekend पर आप कहीं घूमने जाते हैं, थोड़ा सा refresh होना चाहते हैं, अपनी पढ़ाई से break लेना चाहते हैं आप कभी cinema hall में गए होंगे या आप regularly जाते होंगे, बहुत अच्छे-ची movies रिलीज हो रही हैं आजकल तो तो क्या आपने कभी देखा है कि cinema hall के बाहर या cinema hall के ticket counter के वहां पर ये लिखा है कि only Punjabis are allowed to watch this movie because it is a Punjabi movie और कभी ये लिखा है कि गुजरात के लोग ही इस picture को देख सकते हैं क्योंकि ये गुजराती movie है या इसमें गुजराती जो actor जो है वो गुजराती cinema के है या गुजराती serials की lead actor है या कुछ ऐसा क्या आपने कभी देखा है कि कोई ऐसी condition लिखी है कि जब आप cinema hall में गए और आपने देखा कि ये category की लोग नहीं देख सकते picture या वो category की लोग नहीं देख सकते अच्छा adult और universal वाली certification जो होती है movies में वो अलग बात है उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे वो यहाँ apply नहीं होता है लेकिन कभी आपने ये देखा है कि आप movie hall गए और लिखा है कि यहाँ पर 50 plus के जो लोग है वो इस picture को नहीं देख सकते क्योंकि ये movie जो है वो college के लोगों पर वनी है ऐसा कहीं आपने देखा है बहुत सारी movies होती है वो college centric movies होती है कि उसमें college की life को बहुत glorify किया है या college की life के बारे में बहुत बाते करी गई है तो ऐसा कहीं बोला गया है कि जो aged लोग है या जो college life को बहुत साल पहले छोड़ वो यह movie नहीं देख सकते, या ladies नहीं देख सकती, या सिरफ men-centric movie है, तो आदमियों को ही देखने का हाग है, क्योंकि इसमें बहुत violence है, ऐसा तो नहीं होता ना, कैसे होता है, आप सोची ज़रा, आप गए होंगे movie hall, या आप जाते होंगे, तो सब लोग भूपिचर कभी ना क क्यों नहीं होता है, कि कोई भी condition apply नहीं होती है, किसी public place पर, कि इस category के लोग जो है, या इस caste के लोग जो है, या इस community के लोग जो है, वो नहीं जा सकते, देखने के लिए आपका कोई movie किसी cinema hall में, अब cinema hall जो जगा है, वो is not a private place, वो कोई private place नहीं है, वो क्या है, it is a public place, अ place होती है, जहाँ पर generally, in normal situations, public को, जनता को assess है, public वहाँ पर आती ही जाती है, वहाँ पर जनता का आवन गमन है, आपका घर जो है, वो public place नहीं है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर आप हो, आपकी family है, और आप जिसको चाहते हो, वो ही enter कर सकते है, वो ही आ सकता है, कोई भी उठक वो एक private जगह है, वो private place है, आपका अपना घर है, that is your personal property in all the senses, लेकिन public places पर कोई भी condition, या कोई भी unreasonable restriction नहीं डाली जा सकती है, ऐसा क्यों, क्योंकि हमारे पास right to equality का provision है, और right to equality का कौन सा provision है, article 14 तो general है, लेकिन वो right to equality का article 15 है, जो बताता है कि आप public places पर भी चाहे cinema hall हो, public tanks हो, public wells हो, या कोई garden हो, या कोई ऐसी monument की कोई जगह हो, historical importance की, जहां पर public आ सकती है, या public जा सकती है, या public की entry वहां पर allowed है, तो जो public places है, वहां पर आप किसी भी base पर, अच्छा, किसी भी base का मतलब है, there are some factors, उन factors पर आप discriminate नहीं कर सकते, अब discriminate का मतलब होता ह है, भेदभाव, और discriminate word जो है, बहुत ही negative word भी है, भेदभाव और वो भेदभाव भी बड़ी negative और गलत tone में भेदभाव, एक discrimination होती है, उसको बोलते हैं, जो positive तरीके की discrimination होते हैं, हम उसको बोलते है, reasonable classification, या हम उसको intelligible differentia का नाम दे देते हैं, वो एक positive level पर, जो है, वो classification ह होती है, उसमें other categories में लोगों को डालते हो, एक positive sense के लिए है, बड़ जहां discrimination word use हो रहा है, law में, especially polity के अंदर, वहां आपको ये समझना है, कि discrimination मतलब something which is very negative, कोई ऐसी चीज जो negative sense में लोगों के बीच में selectively भेदभाव कर रही है, या करने की शमता वो रखती है, तो discrimination तो ब है, मतलब इतना negative word अगर article 15 में use हुआ है, जिसका मतलब है, मैं जिस word की में बात कर रही हूँ, वो है discrimination, so discrimination means selectively differentiate करना negative basis पर, it is a very negative connotation, so article 15 के अंदर discrimination word used है, article 15 जो है हमारा, वो article 14 का ही application है, उसकी ही execution है, execution वो भी बहुत ही specific conditions के अंदर है, ठीक है, अब specific conditions क्या है, कब है, किन factors पर है, वो ही article 15 में दे रखा है, अनुछेद 15 में हमें ये ही बताया गया है, कि article 14 को specific situations के अंदर, specific लोगों के साथ या relevant factors के ऊपर, कैसे apply करना है daily life में, so article 14 to 18 तो आपके right to equality हो गए, article 14 में right to equality को बताया गया है, कि right to equality में क्या आता है, equal protection of laws आता है, right to equality मतलब किसी के भेभाव नहीं होगा, ठीक है, और rule of law का concept भी हमारा right to equality में आता है, rule of law का मतलब है कि law से उपर कोई नहीं है, law is the king of all kings, so right to equality जो है वो अच्छे तरीके से अपने आप में बड़ा general तरीके से caste, sex, place of birth, इन सारी चीजों के उपर discrimination को prohibit कर दिया जाएगा, prohibit मतलब रोका जाएगा और अगर कोई पाया जाता है, discriminate करता हुआ इन basis पे, तो वो liable है punishment के, क्यों? क्योंकि आपने constitution के fundamental right का breach कर दिया, मतलब आप इसको ऐसे समझने की कोशिश कीजिए, कि अगर आप prohibition of discrimination के against चले जाते हैं, prohibition of discrimination के against जाना मतलब यू? practice discrimination, prohibition के against चले जाना इस sense में मतलब कि आप discrimination practice कर रहे हैं, इन सारे grounds पर जो मैंने बताया, आपको article 15 को discuss करते वे, आपने उन चीजों को practice किया, आपने इन grounds पर, इन factors पर, लोगों में discrimination करी, negative sense से उनको differentiate करना शुरू कर दिया, उनकी treatment में unequal treatment उनको देना शुरू किया, तो क्या होगा आपके साथ, आप एक fundamental right को ये तो breach कर रहे हो, या state अगर ऐसा कर दे तो वो क्या करती है, fundamental right को breach करती है, और हमने पिछली वीडियो में ये समझा है कि fundamental right जो है हमारे, वो क्या है, देयार, justiable, justiable word आपको याद रखना बहुत ही जादा जरूरी है, ये बार बार आएगा जब जब तक आप fundamental right से deal कर रहे हो, आपको इस word को बिलकुल अपने दिमाग में समझ के रखना है, कि justiable का मतलब होता है, कुछ भी ऐसी चीज, जो law courts के अंदर enforce की जा सकती है, तो आप court में आ गए, अपने article 15 के fundamental right को enforce कराने के लिए, मतलब अगर कोई इन्सान discrimination करता है इन grounds के उपर, तो क्या होगा, उसको court में लाया जाएगा, उसकी against proceedings चेलेंगी, और he will be liable to punishment, ऐसा ही होता है, क्यों, for the sole reason, fundamental rights as justiciable, उनको मानना ही मानना है, कोई उनकी against जा नहीं सकता, जब कोई law, constitution की provisions के against नहीं जा सकता, कोई law, बनावा law, fundamental rights के against नहीं जा सकता, तो कोई इन्सान का conduct भी अगर fundamental rights के या basic structure of the constitution के against जाएगा, तो उसको भी punishment का भागीदारी बनना पड़ेगा, अब law को तो आप punish नहीं कर सकते, तो कोई ऐसा law, जो constitution की principles के against है, उसको पनिश नहीं करोगे, उस law को आप रोक दोगे, आप उस law को nullify कर दोगे, वाइड और unconstitutional declare कर दोगे, तो जब law ही नहीं टिक सकता constitution के against, तो कोई इन्सान या कोई state क्या चीज है, constitution के against भी कोई conduct करने के लिए, तो इसलिए अगर को discrimination करता भी है, इन ही grounds पर जो हम में discuss कर रहे हैं, और करेंगे हम आगे, तो he is liable to punishment and proceedings, अब discrimination on the basis of religion, race, caste, sex और place of birth, religion का मतलब आप सब समझते हैं कि आप कौन से religious group को belong करते हैं, आप Hindu है, Muslim है, Christian है, Parsi है, सिखे, जो भी है, ठीक है, race मतलब आप कौन सी race को belong करते हैं, ठीक है, caste मतलब आप कौन सी जाती को belong करते हैं, आप upper caste के हैं, आप lower caste के हैं, या शूदर हैं, या शत्रियां हैं, या जो भ चली आ रही है, बट अगर है तो हमें उसको हटाने की पूरी कोशिश करने हैं, तो caste system को हटाने के लिए ही, जो आपका article 15 है, वो effort मारता है, कि caste system खतम होना चाहिए, इसलिए caste के basis पर हम equality को deny नहीं कर सकते हैं, भेदबाव हम caste के basis पर तो at least नहीं करेंगे, और बाकी बचा आप हमी है, उरत है, वोमेन है, मैन है, तो आप उसको discriminate नहीं करोगे, और last आपका रहता है कि place of birth पर भी आप discriminate नहीं करोगे, ऐसा बहुत बार होता है, कि आप colleges में जाते हैं, admission लेके, अपने घर से दूर जाते हैं, hostel में admission लेते हैं, वहाँ पर, आप देखते हैं कि जैसे तो ragging आप इल्कुली बंद करा दी गई है, इल्लीगल करा दी गई है, बाट फिर भी शायद होती है, और होती ही होगी, जो मुझे लगता है, विकोर इस बड़ा ही है, क्या कहते हैं, कि ये, it is a very, क्या बोल सत्या, it is a part of your college life, चाहे harsh ragging ना हो, तो mild तो होती ही होगी है, कुछ ऐस ही हासी ठीटोली जैसी चीज़ है, तो वहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपको ऐसा लगेगा, कि अगर फर एक्जामपल डेली के लोग हैं, और या या यूपी के लोग हैं, तो वो अपना ही ग्रुप बना लेते हैं, क्योंकि वो प्लेस आफ वर्थ उनका डेली है या य psychologically आप kinship form कर लेते हो, आप you tend to form a group with those people who belong to your place of birth, अच्छा आप कहीं US में भी जाओगे, तो अच्छा आप इंडिया से हो, आप इंडिया में पैदा हुए हो, तो आपकी एक bonding शुरू हो जाती है, that is the reason that place of birth की basis पर article 15 कहता है कि state जो है, वो discriminate नहीं करेगी, place of birth मतलब अगर कोई दिल्ली का है, for example, हमानो के कोई government exam का interview चल रहा है, और interview लेने वाला बना जो है, वो राधिस्थान की state से है, और जो candidate आया है, जिसको नौकरी चाहिए, सरकारी नौकरी चाहिए, अच्छे लेव interview जो है, ठीक है, उसमें वो marks कम गेन करता है, उसका merit भी मेंस के exam तक जो written exam हुआ है, उसमें कम है in comparison to Delhi का candidate, जो Delhi का place of birth रखता है, तो अब जो interviewer है, वो ये basis लेकर नहीं उसको job देसता, राधिस्थान वाले candidate को, कि just because मैं राधिस्थान का हूँ और वो candidate भी राधिस्थान को belong करता है, तो इसको job भी दो, job आपको जो देनी है, interview के आपको marks लगाना है, जो consolidated result आना है, वो candidate के merit पर आएगा, वो उससे ये deal नहीं करना चाहिए, कि ये मेरी state का है, या कोई और state का है, या ये है, वो है, तो place of birth पर भी आप discriminate नहीं करोगे, भेदभाव नहीं करोगे, ठी article 16, जो हम पढ़ेंगे 15 के बाद, वो और specific होता है, वो कहता है कि इन factors पर हम public employment देने में, नौकरियां देने में भी हम discriminate नहीं करेंगे, तो ये वाला जो example है, वो article 16 में ज्यादा better तरीके से fit होता है, अब हम चलते है, article 15 के clause 1 पर, article 15 का clause 1 कहता है, article 15 clause 1 says, no citizen, वो कहता है, कोई भी बारत देश का जो नागरिक है, अच्छा, पहली बाद तो ये article 15 जो है, आपका citizens पर ही apply करता है, कुछ fundamental rights आपके citizens और non-citizens दोनों पर apply करता है, article 15 आपका citizens पर apply करता है, so article 15 का clause 1 जो है, वो ये कहता है, कि no citizen shall be denied, no citizen shall be denied on grounds, only on, only off, मतलब सिर्फ इन ही grounds पर, religion, race, caste, place of worth and sex, in grounds पर, किसी भी व्यक्ती को और वो व्यक्ती, Indian citizen की बात हो रही है, 15 clause 1 में, mind you, आपको ये याद रखना है, कि यहाँ पर 15 clause 1 में, specifically word जो use हो रखा है, वो citizen की बात हो रही है, citizen मतलब, no citizen shall on grounds of religion, race, etc, etc, और any of them, इन सारे grounds पर, या किसी भी एक ground पर, or any of them word use हुआ है, और any of them मतलब, किसी भी एक ground पर, be subjected to any disability, liability, or restriction, or condition, किसी भी condition, किसी भी restriction, या किसी भी terms and conditions, जो unreasonable है, या किसी भी liability, या किसी भी disability, से उसको हम face नहीं कराएंगे, ठीक है, अब यह कहता है, कि 15 clause 1 और 2 जो है, वो state के उपर एक obligation डालता है, कि आप नहीं करेंगे, तो 15 clause 1 में कहता है, that the state shall not deny to any citizen, on the basis of these basis, अब 15 1 में वो कहता है, no citizen shall be on the grounds of religion be denied by the state, अब 15 clause 2 जो है, वो थोड़ा और specific हो जाता है, वो कहता है, 15 1 में कहता है, the state shall not deny to any citizen, मतलब no citizen shall be denied the right to equality by the state on these grounds, 15 clause 2 कहता है, कि state जो है, अब 15 2 हम आ गए 15 1 से, this is a little more specific, वो कहता है, इन सारे grounds पर तो ठीक है, जैसे हमने 15 1 में discuss करा, लेकिन इन grounds पर आप कब-कब discrimination नहीं कर सकती, state citizen के साथ, वो कब-कब नहीं कर सकती, उसमें भी conditions दे रखिये, पहली condition, article 15, sorry, clause 2 में दे रखिये, वो है, कि assess to shops, assess का मतलब है कि आप उस पर assess करते हैं, आप जा सकते हैं, assess का मतलब यह होता है, कि आप किसी चीज तक पहुँच सकते हैं, तो मतलब assess to shop मतलब किसी दुकान पर जाने के लिए, public restaurants, आपके जो hotels हैं, places of public entertainment, अब जो cinema hall वाल वाला example मैंने आपको starting में बताया, वो 15 clause 2, sub clause 1 में fit होता है, sub clause 1 में, sub clause A में fit होता है, I'm sorry, जो पहला इसका sub clause है, so article 15 clause 2, sub clause A, A कहता है कि public entertainment की places हों, चाहे hotels हों, या public place हो, या कोई भी shop हो, इन सारी जगाहों पर assess और reach के लिए, किसी भी citizen को discrimination face नहीं करनी है, state से, क्योंकि state shall not deny to any citizen, 15, 1 में, article 15 clause 1 में state word यूज हुआ है, कि state जो है, इन सारे grounds पर नहीं करेगी, discriminate citizens को, 15 clause 2 कहता है, ठीक है, इन सारे grounds पर नहीं करेगी, पर ये grounds में कब, अब इनको भी और specific करता है, कि कौनसी कौनसी circumstances में discrimination नहीं होगी, तो ये circumstances कौनसे हैं, पहला है, assess to shops, public places, hotels, and places of public entertainment, तो चाहे place of entertainment हो, कोई दुकान हो, या कोई mall हो, या कोई ऐसी जगा, जहां पर लोगों का आना जाना हो, कोई बहुत अच्छा garden हो, जहां पर रोज लोग सुबह वाक करने आते हैं, शाम को खेलने आते हैं, बच्चे, वहाँ पर भी जो state है आपकी, वो discriminate नहीं करेगी, negative तरीके से, selectively, prejudicial तरीके से, वहाँ पर वो बेदभाव नहीं कर सकती है, यह सिंपल स्पर्स शब्दों में, आर्टिकल 15, Clause 2, Clause A यह वाली बात कहता है, ना, Clause B, जो है, आर्टिकल 15, Clause 2 का, जो सब Clause B है, वो कहता है, no citizen shall be denied by the state, only on grounds of religion, race, etc, etc, फिर हम बोलेंगे, the use of wells, tanks, bathing huts and places of public resort, now it says के wells, tanks, places of public resort, public resort मतलब जहां पर public जाती है, वो कोई भी जगह हो सकती है, चाहे गार्डन है या कुछ भी, public resort वाला जो वाल्ड है, वो और ज़्यादा वाइड है, places of public entertainment से, place of public entertainment can be a place of public resort also, बड़े थोड़ा और वाइड है, वो कहता है कि किसी को भी, किसी tanks, मतलब पानी वाले जगह या बेधिंग गार्ड, जहां पर जाके लोग नहाते हैं, जहरों में तो सब के पास अपना होता है, घर और बाथरूम और बाथरूम और वाहां पर, बेधिंग हार्ड में नहाने का, और फ्रेश होने का कल्चिर होता है, बहुत इंटीरियर्स में आप जाओगे, वैसे गाओं में भी शोचाले वगारे बने, लेकिन बेधिंग हार्ड का concept अब बिट प्रेवलेंट है हमारे कंट्री या अंदर, वा कहता है, assess to tanks, wells, wells क्या होता है, wells मतलब कुवास जहां से पानी लेकलता है, तो आप यहीं नहीं कह सकते, अब इसमें एक और example आ सकता है, कि जो tanks, wells और बेधिंग घाट से हैं, इसमें क्या होता है, इसमें पानी लोग यूज कर रहे हैं, तो आप यह नहीं कह सकते हैं, कि कोई SC है या ST है, इसमें दुनिया लोग वाटर ले सकते हैं, वह वहां पर नहीं discrimination होगी, इसमें यह मतलब है कि यहां से आप resource ले रहे हैं, water क्या है, water is a resource, और water is a very important resource, ठीक है, पानी नहीं होगा, जल है तो जीवन है, इसलिए यहां पर यहां जारा है, कि किसी को भी आप पानी लेने के उसके reference में, आप discriminate नहीं करोगे, क्योंकि wells, tanks and bathing hunt, जहां सारा reference to the water resource, अब इसका मतलब यही है, कि आप किसी को water resource, या natural resources आप deny नहीं करोगे, just because वो इस race का है, या इस caste का है, या इस gender का है, या कहीं उसका place of birth है, ठीक है, ना इसमें तो हमें समझ में आ गया है, और any place of public resort, place of public resort का मतलब है, कि जहां पर public का आना जाना है, अब इसके बाद एक और line आती है, article 15 clause 2 में, वो यह कहती है, words है, line तो चल वो ही है, चलो, words है, वो कहती है, wholly or partly maintained out of state funds, अब यह जो wells, tanks, tanks, bathing hats, और places of public resort के हम में बात की है, वो कह रहे हैं कि, वो ऐसे tanks है, ऐसे wells है, जो state fund कर रही है, मालनो किसी का private bathing hats है, किसने खुद बनवाया है, अपनी family के लिए, अपनी लोगों के लिए, वहां पर article 15 अपलाई नहीं होगा, वहां पर वो पूरा उसके पास freedom है, कि वो restriction डाल सके हैं लोगों की entry पर, क्योंकि वो public well या public tank नहीं है, या place of public resort नहीं है, और उसको state funding नहीं मिल रही है, तो इसका सीदा मतलब यही है, कोई भी ऐसी place of public resort, या कोई भी tank या well, जिसको state fund कर रही है, चाहे उसमें 100% funding state की है, या कोच portion या कोई party state fund कर रहा है, मतलब state का रोल उसकी funding में आ गया है, चाहे पूरा या थोड़ा या आधा, जितना भी है, तो फिर state अपने ही funding वाले जगहों पर जो है, नहीं discriminate कर सकती है, तो आर्टिकल 15 बहुती interesting और अच्छा आर्टिकल है equality के उपर, जो daily life में हम लोग follow करी रहे हैं, और अगर नहीं करते तो वो गलत है, बहुती दुरभाग्य और शर्मिंदगी की बात है कि आप लोगों में इसी ground पर भेदभाव कर रहे हैं, अब आजाते हैं, आर्टिकल 15 क्लॉज 3 पर, आर्टिकल 15 क्लॉज 3 जो है, वो थोड़ा सा हटकर है क्लॉज 15 वन और क्लॉज 15 टू से, जो बात आर्टिकल 15 क्लॉज 1 में दी गई है, उसी का ही extension आर्टिकल 15 क्लॉज 2 में दे रखा है, लेकिन अब आज आते हैं हम article 15 clause 3 पर अब article 15 clause 3 जो है वो बहुत ही अलग tone पर चल रहा है वो बिलकुली अलग हट के बात कर देता है अब अगर हम देखें तो article 15 plus article 15 clause 1 and article 15 clause 2 को हम साथ में पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं कि यह एक ही बात कह रहा है थोड़ा extend हो के कह रहा है article 15 clause 2 लेकिन article 15 clause 3 तो अलग ही note पर बात कर रहा है इस clause की बात की direction ही विलकुल opposite है वो यह कहता है it is kind of an exception to both the above you say clauses now article 15 3 जो है वो यह कहता है nothing in this article इस अनुछेद में ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए ना है ना होगा कभी जो prevent कर दे state को जो prevent कर दे जो रोक दे state को कि state women and children और तों के लिए और बच्चों के लिए को special law ना बना सके इसका सीधा मतलब यह है कि अगर state को ठीक लगता है अगर state को इस बात में समझ और तत्थे लगता है कि उन्हें women के लिए और children के लिए special law बनाना चाहिए तो state को article 15 के ये उपर वाले clauses रोकेंगे नहीं state कभी भी ऐसा कोई law enact कर सकती है कभी भी ऐसा law बना सकती है जो women को special status दे रहा है औरों के comparison में जो children को favor कर रहा है बाकी की population के comparison में अब इस बात सीधा logic यही है कि 15 clause 3 में जो बात बोली गई है वो क्यों बोली गई है वो इसलिए बोली गई है क्योंकि ऐसा हमेशा सही देखा गया और माना गया है कि इंडिया की history में हमारे भारत देश की जो history है उसमें ये देखा गया है कि जो woman है उसको हमेशा से weaker gender माना गया है यही माना गया है कि जो ओरते हैं वो घर पे रहती हैं और आदमी हैं वो बाहर की दुनिया में कामाने के लिए और बाहर की दुनिया को face करने के लिए बने हैं और ओरते जो हैं वो वीक हैं उनको घर में ही संजो के सिमट के रह जाना चाहिए, उनके इसकी बात नहीं है, या उनमें वो उस तरीके से शायद बनाई नहीं गई है भगवान के द्वारा, कि वो जिंदगी की कॉंपलेक्सिटीज और लाइफ की जो हैशनेस है, उसको फेस करें और उसको हैंडल करें, तो वोमेन को उस सेंस में भी वीक माना गया है, और वोमेन को इंडियन हिस्ट्री में कोई बहुत बड़ा दरजा भी नहीं देया गया, ऐसा हुआ नहीं है कि वोमेन को बहुत जादा वोमेन को स्टेटस कभी भी आदमी की एकवल नहीं था हिस्ट्री के अंदर, वो अब modern जमाने में होने लग गया है कि और लेडीज और वोमेन, आपकी जो female gender है, वो is at par with the male population of the country, males के comparison में एकवल है, वो शायद कहीं कहीं जगातों उनसे आगे भी हैंगे, तो अब होने लग था, society की conditions के according भी और वो उनकी acceptance के according भी, कि वोमेन को एक weaker section माना जाता था हर sense में, physically weak, mentally weak और दुनिया को झेलने के लिए भी बिल्कुल weak, तो इसलिए वोमेन जो है, वो हमेशा से weaker sex थी, weaker gender थी, इसलिए उनको uplift करने के लिए special provision बनाया गया, कि उनको तो हम special provision बनाके उनको uplift क कर सकती है state और उसके लिए 15 के जो उपर, article 15 के जो उपर के 1 और 2 के clauses हैं, वो नहीं रोकेंगे, ठीक है, state को, ये law को बनाने से, same goes with the children, children के लिए क्यों, क्योंकि बच्चे जो होते हैं, वो देश का आगे भविश्य हैं, और अगर उनको state को लगता है कि अभी जो बच्चे ह उनके लिए law बनाये या बना सकती, क्योंकि उनको, children को protection चाहिए, and they are in the formative stages of their life, मतलब अभी वो established नहीं हुए है, अपने पैरो पर नहीं खड़े हुए हैं, और कल का भविश्य भी है, इसलिए ही state जो है, खुशी-खुशी उनके लिए special law बना सकती है, और article 15 के उपर की या जो है, वो special status for women and children है, आप इसको note भी कर सकते है, it states about special status for women and children, women and children के लिए special status के बारे में बात हुई गई है, अब clause 4 जो है, वो कहता है, कि nothing in this article, nothing in this article or in clause 2 or article 3 of article 19 shall prevent the state from making any special provision, कुछ नहीं है, हम इसको language में भी इतना नहीं जाते हैं, क्योंकि इसमें article 19 की बात की गई है, और article 19 भी हमने discuss नहीं किया, बस वो यही कहता है, कि state जो है, उन backward classes के लिए, उन पिछड़े वे लोगों के लिए, जो socially और educationally, जो society के comparison में पीछे रहे गए हैं, social life में, और जो educationally की पढ़ाई की मामल में भी पिछड़ गाए है, उनकी families में education नहीं है, उनके लिए भी special provision state बना सकती है, और इसमें कौन-कौन से लोग included है, इसमें आपके other backward classes है, ठीक है, schedule caste है, और schedule tribes है, अब उनके लिए जो law बनाएगी, वो किसलिए बना सकती है, state, educational institutions में admissions के लिए, जो आपकी जो भरती होती है, नियुकती होती, admission होता है na schools में, colleges में, उसमें आपका आजकल नया रूल आ गया है Supreme Court का, कि 25% EWS quota होगा, लेकिन EWS quota वाली बात is only economically weaker section वाला quota, लेकिन इस क्या कहते हैं, clause के अंदर economic backwardness की बात नहीं हो रही है, इसमें तो socially and educationally backward classes की बात हो रही है, ल example से जो मैं आपको अभी बताया, क्योंकि अगर जो families, क्या कहते है, economically weak हैं, तो काफी हद तक वो socially और educationally भी backward होगी, तो इसलिए EWS जो है, category है, 25% admissions दे नहीं है, private educational institutions को, I mean whether aided or unaided by the government, अगर उनको government से private educational institutions को aid मिल भी रही है सरकार से, तो भी उनको ये rule follow करना है, अपने schools और colleges के अंदर admission देना है, ऐसे backward classes के लिए quota रखना है, कुछ amount का, चाहे वो state से funding उनकी है, aid, state aid मिल रही है तो भी, और state aid अगर इन private institutions को नहीं भी मिल रही है, तो भी, it is immaterial whether state funding are in private educational institutions के पास के नहीं, but in private educational institutions को कुछ number of seats, कुछ proportion of admissions जो है, वो सेव करके रखने है, अब हम बस अब इस article 15 को हम काफी deeply समझ चुके हैं, language के बेराक में जो लिखा है, उसको भी समझ चुके हैं, लेकिन अब हम इसको रिकाप्सुलेट करते हैं, कि article 15 जो है, वो क्या actually कह रहा है, जो हमने अभी तक पढ़ा, उसके एक quick revision कर लेते हैं, ठीक हैं, अब revision में हमें क् article 14 to article 18, जो है हमारा right to equality का fundamental right है, article 14 के अंदर, right to equality क्या है, वो बताया है, article 14 जो है, वो एक general सा article है, अब article 15 जो है, वो discrimination को prohibit करता है, उसकी language है, prohibition of discrimination on x, y, z grounds, now prohibition of discrimination ही, उसका पूरा keyword है, तो keyword article 15 का है, discrimination, मतलब discrimination को रोक रहा है, article 15, अब clause 1 पर आते हैं, वो कहता है, कि state जो है, वो discriminate नहीं करेगी, इसका सीधा साफ मतलब है, कि state जो है, discriminate नहीं करेगी, against any citizen on grounds only of religion, race, x, y, z, ठेक है, 15, 2 के अंदर बात की गई है, कि इन grounds पर state जो है, citizens के साफ में, इस देश के नागरिकों के साफ में, discrimination नहीं करेगी, कौन-कौनसी conditions में discriminate नहीं करेगी, ये religion, race, caste, place of body, सारी की सारी चीज़ें आपकी, तो grounds of discrimination हो गए, लेकिन 15 clause 2 के अंदर circumstances, situations और conditions डाल दी गई है, कि इन situations में discrimination जो है, नहीं की जाएगी, citizens के साथ में, अब वो कौनसी conditions है, वो ये conditions हैं, कि आप assess to shops, public places, public entertainment, tanks हो गए, wells हो गए, bathing guards हो गए, जो state funding, या तो partial state funding पर चल रहे हैं, या wholly out of the state funds, उनको state जो है, 100% तरीके से financial funding और backing दे रही है, ठीक है, इतना हमने समझ लिया, 15-1, article 15 clause 1 और article 15 clause 2 जो है, वो साथ साथा पढ़ सकते हैं, हराम से समझ लेंगे, वो एक ही बात कह रहा है, 15 clause 2 is just the extension, वो आगे ही बात करता है, 15-1 से एक कदम आगे चला जाता है, and children जो है, आड़तों और बच्चों के लिए state है, कभी भी special law बना सकती है, और article 15 के जो उपर के clauses हैं, provisions है, वो state को ये law बनाने से नहीं रोख सकते हैं, इसका reason मैंने आपको दिया है, reasonable reason है, कि woman का status हमेशा से इंडिया में बहुत ही कम था, men के comparison में, और children को protection की जरूत होती है, वो मासूम होते हैं और अभी अपने पहड़ों पे खड़े नहीं हुए है, अपने आप में कुछ नहीं है, उनको हमेशा कोई assistance चाहिए होती है, so ऐसे cases में state law बना सकती है, कोई भी special law, उनकी protection और upliftment के लिए, next हमें clause 4 में देखा, कि जो state है, वो backward classes की advancement के लिए, या schedule class और schedule tribe के advancement के लिए, कोई भी special provision या मतलब कोई special law बना सकती है, इसके बाद हमने देखा के backward classes के advancement के लिए, चाहे वो educationally backward हो, या पढ़ाई लिखाई से पीछे रहे गए हो, या social life के अंदर पीछे हो, या social life में वो included नहीं है, लोग उनको साइड करके रखते हैं because of any reason, तो उन लोगो के लिए भी, उन backward classes के लिए भी और schedule caste और schedule tribes के लिए भी, admission जो है private institutions के अंदर reserved रहेगा, कुछ number of seats उनके लिए भी हम सम्हाल के रखेंगे, तो article 15 clause 4 जो है वो यही बोलता है कि backward classes के लिए law बनाया जा सकता है, और 15 clause 5 जो है वो फिर से थोड़ा specific हो जाता है, कि special provision कि sense में बना के time पर, कुछ seats जो है reserve करी जाएंगी, backward classes के लिए, schedule tribes के लिए और schedule caste के लिए, so article 15 जो है, I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसमें बहुत सारे case laws भी होते हैं, बट अभी के लिए इस वीडियो में हम सिरफ concept की बात करेंगे, so इसमें हम यही समझना है कि article 15 actually क्या है, और thanks for watching this video very patiently, और मुझे पूरा भरोसा है कि आपको इस वीडियो से बहुत benefit मिलेगा, आपको अपने exams की preparation में काफी help भी मिलेगी, और आपको कोई भी doubts है, तो आप हमें comments में question कर सकते हैं, हम as soon as possible, जितना जल्दी हो सकेगा, आपको revert back करेंगे, और आपको पूरा सयोग देंगे आपकी preparation में, all the very best और इसी के साथ, with a promise that we will soon be uploading the article 16 video, so आप देखते रहिए, keep watching and liking our channel and thanks once again. कर दो कर दो कर दो हमें लोगा जापकी कर दो